हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं एमजे। फ्रेंड्स, जैसे कि अभी सितंबर महीना स्टार्ट हो चुका है, तो सितंबर महीने के कौन-कौन से प्लांट्स हम ला सकते हैं जो फ्लावरिंग वाले प्लांट्स है और सीजनल प्लांट्स है, यानी कि फ्रेंड्स अभी वो प्लांट आप ला सकते हो, ग्रो कर सकते हो। और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये आपको विंटर्स तक बहुत ही अच्छे ब्लूम्स भी दे सकते हैं और up to friends March April तक ये प्लांट आपको बहुत ही अच्छी ग्रोथ करके और फ्लावरिंग्स भी दे सकते हैं। तो मैं आपको 21 ऐसे प्लांट्स बताने वाला हूँ जो ये सितंबर महीने में आप ला सकते हो और ग्रो कर सकते हो। प्लांट्स के सीड्स भी आप लगा सकते हो, लेकिन सीड्स लगाने से पहले हमें कुछ चीज़ों का ध्यान देना होगा, तो मैं आपको आगे ये वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको प्लांट्स के नाम बता देता हूँ कि कौन-कौन से प्लांट्स आप ला सकते हो। सबसे पहला प्लांट होगा फ्रेंड्स वो है टोरेनिया। टोरेनिया फ्रेंड्स अभी इजीली नर्सरीज में अवेलेबल होना स्टार्ट हो जाएंगे, तो ये प्लांट भी आप कंसिडर कर सकते हो और अभी ये प्लांट आप ग्रो कर सकते हो। दूसरा प्लांट है फ्रेंड्स वो है बालसम। बालसम भी फ्रेंड्स इजीली अभी नर्सरीज में अवेलेबल होंगे और ये प्लांट फ्रेंड्स सितंबर महीने में आप आराम से लगा सकते हो। तीसरा प्लांट है फ्रेंड्स वो है इम्पेशंस। इम्पेशंस भी एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग वाला प्लांट है जो पूरे विंटर्स में आपको बहुत ही अच्छी ब्लूम्स देगा, तो ये प्लांट भी आप कंसीडर कर सकते हो और अभी अगर आपके यहाँ नर्सरीज में ये प्लांट मिलते हो तो तुरंत ये प्लांट परचेज कर लीजिए। चौथा प्लांट है फ्रेंड्स वो है rose plant. Rose plant friends हम मानसून की सीजन में भी ला सकते हैं, अभी सितंबर के महीने में भी ला सकते हैं। तो ये प्लांट फ्रेंड्स अभी आप ला के ग्रो कर लीजिए। रोजेस से रिलेटेड मेरी बहुत सारी वीडियोस मौजूद है, तो वीडियोस का लिंक फ्रेंड्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो वहां पे जाके वो सारी वीडियोस देख के आप अपने रोजेस को ग्रो कर सकते हो। पांचवा प्लांट है फ्रेंड्स वो है जरबेरा। जरबेरा फ्रेंड्स एक बहुत ही इजी गोइंग प्लांट होता है विंटर्स का, और अभी फ्रेंड्स इजीली फ्रेंड्स आप ये प्लांट ला सकते हो। और ये प्लांट फ्रेंड्स अगर नर्सरीज में मिलता हो तो आपको अलग-अलग वेराइटीज़ में मिलेगा, सिंगल पेटल, डबल पेटल, आपको जो जरबेरा मिलता हो फ्रेंड्स वो जरबेरा आप तुरंत लाके अभी ग्रो कर सकते हो। तो अप टू फ्रेंड्स नवंबर से ये फ्लावरिंग आपको देना स्टार्ट कर लेगा। छठा प्लांट है फ्रेंड्स वो है जीनिया। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि जीनिया एक समर प्लांट है, लेकिन फ्रेंड्स जीनिया हमारे इंडिया क्लाइमेट के हिसाब से विंटर्स में बहुत ही अच्छी ब्लूम्स करता है। तो जीनिया फ्रेंड्स अभी आप ये सितंबर महीने में ला सकते हो और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स समर्स में भी चलेगा, लेकिन समर्स में उसकी केयर टोटली अलग होगी, विंटर्स में उसकी केयर टोटली अलग होगी। तो जीनिया से रिलेटेड फ्रेंड्स मैं आगे ये वीडियो बनाऊंगा, जो मे बी एक महीने डेढ़ महीने के बाद मेरी वीडियो आएगी, क्योंकि मैंने जीनिया के सीड्स ग्रो किए हैं और जीनिया के सीडलिंग्स फ्रेंड्स मेरे सक्सेसफुली अभी ग्रो हो चुके हैं। तो जीनिया आप कंसीडर कर सकते हो। सातवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड फ्रेंड्स हर बार विंटर्स में बहुत ही अच्छी ब्लूम्स आपको देंगे और मैरीगोल्ड के भी फ्रेंड्स सीड्स मैंने लगाए हैं, तो उसका भी अपडेट मैं आपको दूंगा। मैरीगोल्ड के सीड्स मेरे सक्सेसफुली अभी जर्मिनेट हो चुके हैं। आठवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है मॉर्निंग ग्लोरी। मेरे मॉर्निंग ग्लोरी को फ्रेंड्स मैंने ट्रिम कर लिया है क्योंकि अभी आने वाली सीजन में ये बहुत ही अच्छी ब्लूम्स देंगे, तो मॉर्निंग ग्लोरी को भी फ्रेंड्स आप कंसीडर कर सकते हो। नौवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है कृष्ण कमल यानी कि पैशन फ्लावर। पैशन फ्लावर का फ्रेंड्स मैं प्लांट लाया हूँ, लेकिन फ्रेंड्स ये प्लांट को ग्रो होने में कम से कम मुझे 45 दिन लगेंगे, उसके बाद ये फ्लावरिंग्स पे आएगा, तब मैं फ्रेंड्स ये प्लांट आपके साथ ज़रूर अपडेट करूंगा। तो ये जो पैशन फ्लावर है फ्रेंड्स ये आप कंसीडर कर सकते हैं।
बाद में दसवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है डाइंथस। डाइंथस के फ्रेंड्स अभी सीड्स भी लगा सकते हो। डाइंथस फ्रेंड्स इजीली अभी नर्सरीज में अवेलेबल होते हैं। डाइंथस फ्रेंड्स वैसे तो पूरे साल चलने वाले प्लांट्स में से है, लेकिन फ्रेंड्स अभी जो विंटर सीजन है, विंटर सीजन में ये बहुत ही अच्छी ब्लूम्स करेंगे और ग्रो भी करेंगे। ग्यारहवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है कॉस्मोस। कॉस्मोस भी फ्रेंड्स आप कंसीडर कर सकते हो। अगर आपके यहाँ नर्सरीज में कॉस्मोस मिलते हैं तो तुरंत आप इनको परचेज कर लीजिए। बारहवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है क्रिसेंथेमम्स। क्रिसेंथेमम्स फ्रेंड्स एक्चुअली उनको तैयार करना होता है ये मानसून की सीजन से, लेकिन फ्रेंड्स अगर आपके यहाँ अभी भी क्रिसेंथेमम्स नर्सरीज में मिलते हो तो बाद में क्रिसेंथेमम्स के प्लांट आप परचेज कर लीजिए। सभी फ्लावर्स उसके ऊपर से कट कर लीजिए, उसके पिंचिंग करते रहिए, जो भी आगे के जो टाइनी दो लीव्स होते हैं उसको पिंच करते रहिए। ये प्लांट जैसे जैसे बुशी बनता जाएगा तो अबाउट दिसंबर तक ये प्लांट आपको बहुत ही अच्छी ब्लूम्स देना स्टार्ट कर लेगा। तो क्रिसेंथेमम्स फ्रेंड्स आप अभी कंसिडर कर सकते हो। तेरहवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है गजानिया। गजानिया फ्रेंड्स मेरे यहाँ लास्ट ईयर फुल समर्स में भी चले थे, लेकिन मंकीज ने उनको डैमेज कर लिया था। तो gazania one of the hardy plant है फ्रेंड्स विंटर्स का, तो गजानिया फ्रेंड्स आप कंसीडर कर सकते हो। फोर्टीन प्लांट है फ्रेंड्स वो है कैलेंडुला। कैलेंडुला फ्रेंड्स आप इजीली ये सितंबर महीने में अगर आपके यहाँ नर्सरीज में मिलते हो तो आराम से आप ग्रो कर सकते हो। ये प्लांट फ्रेंड्स 45 डेज के अंदर अंदर आपके यहाँ फ्लावरिंग्स पे भी आ जाएगा, तो कैलेंडुला को आप जरूर कंसिडर करिए। फिफ्टीन प्लांट है फ्रेंड्स वो है एलिसम। एलिसम लास्ट ईयर में लाया था, लेकिन मंकीज की वजह से सारे मेरे एलिसम्स खत्म हो चुके। तो एलिसम्स फ्रेंड्स अभी आप ला सकते हो, ग्रो कर सकते हो। और ये जो एलिसम के प्लांट है फ्रेंड्स समर्स में भी आप आपके यहाँ अच्छे खासे चलेंगे, लेकिन समर्स में आपको इसको थोड़ी सी केयर अलग करनी होगी। तो एलिसम के प्लांट्स फ्रेंड्स अभी आप कंसिडर कर सकते हो। सोलवा प्लांट है फ्रेंड्स वो है कैलेंचो। कैलेंचो फ्रेंड्स अभी आप परचेस कर सकते हो, विंटर्स में ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग्स देंगे, तो कैलेंचो की प्लांट भी आप कंसीडर कर सकते हो। सेवनटीन प्लांट है फ्रेंड्स वो है hybrid vincas. Hybrid vincas friends अभी आप आराम से ला सकते हो, पूरे विंटर्स में ये आपको बहुत ही अच्छी ब्लूम्स देंगे। अगर आपके यहाँ बारिश हो रही है तो अभी हाइब्रिड विंका मत लाइए, जैसे ही आपके यहाँ बारिश कंप्लीटली रुक जाती है उसके बाद आप हाइब्रिड विंका ला सकते हो, जिसकी वजह से ये आपके यहाँ फंगस से इन्फेक्टेड नहीं होंगे और ये प्लांट बहुत ही अच्छे ग्रो होते रहेंगे। अट्ठारहवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है वर्बीना। वर्बीना के बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं, तो ये प्लांट भी फ्रेंड्स आप कंसीडर कर सकते हो ये विंटर्स के लिए, और सितंबर महीने में ये प्लांट आप, आप आराम से परचेस कर सकते हो। नाइनटीन प्लांट है फ्रेंड्स वो है कार्नेशन। कार्नेशन के फ्लावर्स बहुत ही सुंदर होते हैं और विंटर्स में ये बहुत ही सुंदर फ्रेंड्स इसके ऊपर फ्लावर्स आपको मिल जाएंगे। तो कार्नेशन के प्लांट्स फ्रेंड्स अगर आपके यहाँ नर्सरीज में अभी मिलते हो तो अभी आप ये प्लांट परचेस कर सकते हो। बीसवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है कॉक्सकोम। कॉक्सकोम फ्रेंड्स मेरे यहाँ अभी बहुत ही अच्छे ग्रो हो रहे हैं, मे बी अभी ये फ्लावरिंग्स नहीं देंगे, लेकिन अभी आप ये प्लांट को आराम से ग्रो कर सकते हो और जैसे ही विंटर्स आपके यहाँ स्टार्ट होगी ये प्लांट बहुत ही सुंदर फ्रेंड्स फ्लावर्स देना स्टार्ट कर लेंगे। और इक्कीसवां प्लांट है फ्रेंड्स वो है सेलोसिया। सेलोसिया भी फ्रेंड्स अभी आप परचेस कर सकते हो ये सितंबर महीने में, और आप ये प्लांट के ऊपर अबाउट 45 टू 60 डेज के अंदर अंदर इसके ऊपर आपको फ्लावरिंग्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो ये ऐसे 21 प्लांट है फ्रेंड्स जो आप सितंबर महीने में परचेस कर सकते हो और इसको ग्रो कर सकते हो।
अब ये जो प्लांट की केयर मैं आपको बता देता हूँ, ये जितने भी प्लांट्स मैंने आपको बताया है, कॉमन केयर आपको ये प्लांट की करनी है, वो है इनको सेमी शेड देना है। अगर आपके यहाँ फ्रेंड्स अभी टेम्परेचर 35 डिग्रीज टू 38 डिग्रीज के आसपास हो तो बाद में ये जो प्लांट है ये फुल सनलाइट में शायद ख़राब हो सकते हैं, इसीलिए फ्रेंड्स ये प्लांट को आप सेमी शेड दीजिए जहाँ पे पूरे दिन की सनलाइट नहीं आती हो, या तो फ्रेंड्स किसी भी प्लांट के प्लांट के अंदर रखिए जहाँ पे इसको सनलाइट फिल्टर होके मिलती हो। तो अभी इसको ऐसा लोकेशन दीजिए और जैसे ही फ्रेंड्स आपके यहाँ टेम्परेचर 25 डिग्री से नीचे चला जाता है तब फ्रेंड्स हमें ये प्लांट को फुल डे की सनलाइट आप इसको दे दे सकते हो, पाँच छः घंटे की मिनिमम सनलाइट दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ये प्लांट तब बहुत ही अच्छे ग्रो होंगे। अब दूसरी केयर की बात यह है फ्रेंड्स कि वाटरिंग हमें देख के देनी है। वैसे ये प्लांट को पानी की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, लेकिन ये प्लांट की जो सॉइल है उनको बहुत ही ज़्यादा ड्राई मत होने दीजिए, थोड़ा सा हल्का सा मॉइस्चर इसके अंदर जमा हो रखिए, लेकिन डेली वाटरिंग की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने इसको कोकोपीट वगैरह में ग्रो किया है तो डेली वाटरिंग तो बिल्कुल भी मत करिए। एक एक दिन दो दो दिन के गैप में फ्रेंड्स एक बार इसकी सॉइल चेक कर लीजिए, अगर हल्का सा ठंडक या तो हल्का सा मॉइस्चर आपको सॉइल के अंदर दिखे तब आप इसके अंदर अच्छी तरह वाटरिंग कर सकते हो। अब फ्रेंड्स मैं सीड्स की बात कर लेता हूं कि ये सितंबर महीने में सीड्स आप लगा सकते हो, लेकिन फ्रेंड्स सीड्स लगाने के लिए आपको एक सही क्लाइमेट और टेम्परेचर की ज़रूरत होगी। अगर फ्रेंड्स आपके यहाँ 38 डिग्रीज 35 डिग्रीज का टेम्परेचर हो तो बाद में शायद ये सीड्स जर्मिनेट नहीं कर पाएंगे, या तो जर्मिनेट कर भी लेंगे तो बाद में आगे चल के वो ग्रो नहीं हो पाएंगे। बीच में फ्रेंड्स मानसून का सीज़न था तब ये सीड्स आराम से जर्मिनेट मेरे कर लिए थे जीनिया के और मैरीगोल्ड्स के, क्योंकि फ्रेंड्स तब मेरे यहाँ टेम्परेचर 25 टू 30 डिग्रीज के आसपास था। लेकिन अभी जो टेम्परेचर चल रहा है वो 35 डिग्रीज टू 38 डिग्रीज के आसपास है, तो ऐसे टेम्परेचर पे मे बी फ्रेंड्स अगर आप सीड्स लगाओगे जर्मिनेट कर लेंगे, लेकिन आगे चल के वो मर जाएंगे क्योंकि गर्मी ज़्यादा है। तो आपके यहाँ जैसे ही फ्रेंड्स टेम्परेचर 25 टू 30 डिग्रीज के आसपास आना स्टार्ट हो जाए तब फ्रेंड्स आप इसके सीड्स लगा सकते हो और उसके बाद फ्रेंड्स आपको रिजल्ट अच्छा खासा मिल जाएगा। तो अगर आप इसको सीड्स लगाना चाहते हो तो थोड़ा सा क्लाइमेटिक कंडीशंस को देख के फ्रेंड्स आप इसके सीड्स लगा सकते हो। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं फ्रेंड्स जो सितंबर महीने में ये सीड्स और प्लांट्स आप लगा सकते हो। अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। टिल then के लिए thank you friends.